हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग चैप्टर नाइन के जो है टाइमलाइन यानी कि important dates जो है वो करेंगे। जिन्होंने कॉपी में अभी तक ये टाइमलाइन नहीं करी है, ये important dates नहीं लिखी है, वो अपनी कॉपी में ये ज़रूर लिख लें जो मैंने आपको दी है, क्योंकि ये टाइमलाइन जो होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये पेपर में ज़रूर आती है। तो जिन्होंने टाइमलाइन में से कर ली है वो भी एक बार रीचेक कर ले, हो सकता है मैंने एक्स्ट्रा दे दी हो इसके अंदर, क्योंकि जो मैंने आपको इसमें दी है, जो आपको स्क्रीन पर दिख रही होंगी, वही जो है वो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर की, और वही आपको कॉपी के अंदर करनी है और वही एग्ज़ाम के लिए भी आपको प्रिपेयर करनी है। तो इसमें मैं आपको डेट समझा देती हूँ। सबसे पहले है 321 BCE कि 321 BCE में क्या हुआ था। तो उसमें चंद्रगुप्त मौर्य जो थे वो मगध के राजा बने थे, मगध की गद्दी के ऊपर बैठे थे। उसके बाद है 305 BCE। यहाँ पे आप देखिए कि डेट्स जो है वो पीछे की तरफ जा रही है। वो इसलिए हो रहा है, आपको मैं ये समझा दूँ, क्योंकि जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो जब बीसी की बात आती है, जब BCE में होता है तो वो टाइमलाइन जो है वो नेगेटिव की तरफ जाती है। और नेगेटिव अगर आप मैथ्स में पढ़े तो नेगेटिव जो होता है जितना छोटा होता है उतना ही बड़ा माना जाता है। It means जो टाइम है वो उल्टा चलता है कि थ्री थ्री ट्वेंटी वन जो है वो पहले आएगा और थ्री हंड्रेड फाइव जो है वो बाद में आएगा। तो यहाँ पर रिवर्स काउंटिंग जो है BCE में रिवर्स काउंटिंग चलती है, तो बच्चे इस चीज़ में कंफ्यूज ना हो। जब आप CE में आ जाएंगे जिसमें खाली CE लिखा होगा तब आपकी नॉर्मल काउंटिंग चलेगी जो चलती है। तो अभी हम रिवर्स काउंटिंग पढ़ते हैं, इसीलिए ये ऑपोजिट रिवर्स जो है वो आपको डेट दिखाई दे रही होगी। तो 305 BCE में क्या हुआ था कि सेल्यूकस ने जो है इंडस रिवर क्रॉस किया था, जो अलेक्जेंडर के टेरिटरीज थी उनको रिकवर करने की कोशिश करी थी। जैसे कि मैंने चैप्टर के दौरान आपको बताया था कि सेल्यूकस हार गया था और उसको ट्रीटी करनी पड़ी थी। नेक्स्ट है 273 BCE, इसमें अशोका जो थे वो मगध की गद्दी के ऊपर बैठे थे। नेक्स्ट है 261 BCE कि अशोका ने जो है वो कलिंगा अटैक किया था और उसका रिजल्ट कलिंगा अटैक का क्या था ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। One of the important attack जो है वो अशोका का माना जाता है, क्योंकि कलिंगा वॉर के बाद ही अशोका की लाइफ जो है वो पूरी तरीके से बदल गई थी और उन्होंने अहिंसा को अपना लिया था, बौद्ध धर्म अपना लिया था और पूरी तरीके से वो अपने आप को चेंज उन्होंने अपने अंदर लेकर आए थे। उसके बाद है 232 BCE, इसमें the death of Ashoka की अशोका की मृत्यु होती है और उसी के बाद जो है ये मौर्यन एम्पायर पतन की तरफ जाता है। तो ये आपकी important dates थी जो मौर्यन एम्पायर की, जो आपको कॉपी में करनी है और एग्ज़ाम के लिए भी प्रिपेयर करनी है। अब आप देखिए, मैंने यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स भी दिए हुए हैं। ये क्वेश्चन आंसर्स आपको बुक में चैप्टर के अंदर डिड यू नो दिया होगा, डिड यू नो में से ढूंढ कर खुद लिखने हैं। मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चंस के मतलब समझा देती हूँ, पर उनके आंसर्स आपको खुद ढूंढने हैं और खुद कॉपी के अंदर लिखने हैं। जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, वेयर वाज कलिंगा लोकेटेड, कि कलिंगा कहाँ पर लोकेटेड था, कहाँ पे बसा हुआ था। Question number two, why did Ashoka attack on Kalinga, Ashoka ने जो है वो कलिंगा के ऊपर अटैक क्यों किया। Question number three, how many people suffered in Kalinga war, कि कलिंगा वॉर में कितने लोगों ने सफ़र किया, कितने लोग जो है वो परेशान हुए या मर गए, कितने लोगों की जो संख्या है वो आपको लिखनी है। नेक्स्ट है, what was the result of Kalinga war, कि कलिंगा वॉर का जो है वो क्या रिजल्ट रहा। तो ये आप थोड़ा सा डिड यू नो में से भी देख सकते हैं, या आपको, आपने अगर चैप्टर सही से समझा है तो आप खुद से भी बना के लिख सकते हैं। बाकी आपको इसके जो आंसर्स हैं वो आपको डिड यू नो में से ही मिलेंगे। तो चैप्टर में जो आपको डिड यू नो दिया गया है वो आप ध्यान से पढ़ें और इसके आंसर जो है वो ध्यान से ढूंढें। और सबसे लास्ट क्वेश्चन है, name of the king called as Piyadasi beloved of the gods, कि उस राजा का नाम बताना है जिसको पियादसी कहा गया या फिर बिलोव्ड ऑफ द गॉड्स, कि भगवानों का बिलव्ड कहा गया, वो कौन था। तो ये आपको जो मौर्यन एडमिनिस्ट्रेटिव वाला जो चैप्टर है उस चैप्टर के डिड यू नो में मिलेगा। आप उसमें देखिए, उसमें ढूंढिए और इसको कॉपी में ज़रूर करिए।